Good evening traders. In this video we are going to analyze whether you should be prepared for a crash or be ready with a crash to grab the opportunity. तो ये एक फॉलोअप वीडियो है। इससे पहले Nifty के व्यू का मैंने एक अपना वीडियो बना के पोस्ट किया हुआ है, जिसकी लिंक अभी आपको right hand side of the screen दिख रही होगी। तो ये वीडियो को देखें उससे पहले आप वो वीडियो में जाके मेरा क्या व्यू था उसको समझ ले, तो यहाँ पे चीज़ों को आप अच्छे से रिलेट कर पाओगे। और ये YouTube channel को आप Subscribe कीजिए, जिससे आप कोई भी इम्पोर्टेंट अपडेट्स हमारी साइड से हो तो वो मिस ना हो जाए। और वीडियो की कंटेंट्स आपको पसंद आए तो उसको लाइक ज़रूर करना। तो हम अभी डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो पिछला जो वीडियो था उसमें मैंने एनालाइज किया था कि अब जो ये हमारा प्रीवियस थीसिस था वो पूरा चेंज हो गया है। ये ए यहाँ पर हो गया है, बी यहाँ हो गया है, ऐसा लग रहा है, and we are in wave C, और डेली में हम वेव 4 में है, और वेव 4 में भी we are going for a wave C rally. So this things I have explain in that video. तो अब यहाँ पे क्या लग रहा है उसको हम देखें, चीज़ें कैसे अनफोल्ड हुई है उसको समझने का ट्राई करते हैं। तो सबसे पहले एक ट्रेडिशनल टेक्निकल एनालिसिस का व्यू हम लेते हैं यहाँ पर, और उस वीडियो में मैंने बताया था आपको कि ये जो इनिशियल ब्रेकआउट लेवल है ये स्पॉट चार्ट है Nifty का, ठीक है। तो यहाँ पर प्राइस आके एक सपोर्ट ले सकती है because this may act as a support. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्विंग लेवल है 9889 के आसपास, और यहाँ पे आके एक मार्केट सपोर्ट लेने का ट्राई करे as per traditional technical analysis हमें लग रहा है। Because normally क्या होता है, प्राइस एक्शन ऐसे होती है, जैसे let us assume कि ये एक रेजिस्टेंस लेवल है और उसको ब्रेक करके मार्केट सीधा ही ऊपर भाग जाता है, तो then जब मार्केट नीचे आता है तो it respects this level in majority of the cases. तो ये प्रोबेबिलिटी की बात है, रिस्पेक्ट करना चाहिए, ठीक है। और यहाँ से फिर एक बाउंस we can expect. तो ट्रेडिशनल टेक्निकल एनालिसिस से कुछ और चीज़ें हैं जो हम एक्सप्लोर करते हैं कि आप RSI देखो, RSI is above 60 plus DMI is dominant, short term moving averages के ऊपर मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है, और there is a positive crossover of 20 and 50 SMA। तो एक जो शॉर्ट टर्म पिक्चर है that is quite bullish, ऐसी कोई मटेरियल वीकनेस अभी दिख नहीं रही है, ठीक है, as per traditional technical analysis. Now let us explore के Elliott wave के हिसाब से उसमें क्या लग रहा है।
तो Elliott wave के हिसाब से अब जो थीसिस है, जैसे मैंने बताया था कि we are in wave 4 in a daily, और वेव 4 में भी हमने ये ए और बी कंप्लीट कर लिया है and now we are in a wave C। तो वेव सी जो होता है that is always an impulsive wave, और उसके जो इंटरनल वेव काउंट्स होते हैं that is 1, 2, 3, 4 and 5। तो अब हम 60 मिनट के चार्ट में जाते हैं। This is the similar chart but 60 minute का है Nifty का। और यहाँ पर हम देखें तो वेव 3 में ऐसा लग रहा है कि हमने वेव सी में, सॉरी वेव सी में ऐसा लग रहा है कि हमने ये थर्ड वेव यहाँ पर कंप्लीट किया है। और अभी जो रिट्रेसमेंट है that is of wave 4 and we may go for a fifth wave rally. तो ये फिफ्थ वेव रैली के लिए कौन से लेवल पे एंट्री करनी है that I will try to explain in a Telegram channel. तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप Telegram चैनल ज्वाइन करो तो उससे भी आप क्या है कि मेरे साथ कनेक्टेड रह सकते हो। तो अब मेरा मानना ये है कि wave C is yet not over. हमने पिछले वीडियो में देखा था कि यहाँ पर जो वेव सी में वेव थर्ड है वो कहाँ टर्मिनेट हो सकता है, तो उसमें 10,300, 10,400 के आसपास का एक बहुत ही लॉजिकल टारगेट हमने डिस्कस किया था और एग्जैक्टली उसी हिसाब से ये 10,300 के आसपास टर्मिनेट हुआ है। और वो वीडियो में जाके आप देखोगे तो मैंने आपको बताया था कि अगर कौन सी pattern I am looking for कि ये मार्केट ऊपर चला गया है then it may retrace और ये बाउंस आए एंड then एक करेक्शन आए। तो now exactly उसी हिसाब से ये पैटर्न अनफोल्ड हो रही है। You can check here like this. अब तो वेव 3 टर्मिनेट हो गया है, that means कि we are now in wave 4 of wave C। तो जो डेली में वेव 4 है उसका वेव सी है, वो वेव सी में भी तीन जो वेव्स है ऑन the upside वो अब ख़त्म हो गए हैं। Now we are in a corrective structure. यहाँ पे मैंने ABC ऐसा लेबलिंग किया नहीं है, but this looks like A, this B and this is we are in wave C। तो फोर्थ वेव है उसमें भी सी वेव का जो फोर्थ वेव है उसमें भी हमने ए बी कंप्लीट करके now we are in a wave C। तो अब यहाँ पर सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि ये जो वेव सी है या तो वेव 4 का जो रिट्रेसमेंट है वो कहाँ पर कंप्लीट हो सकता है। तो जैसे मैंने पहले बताया कि हो सकता है कि ये वेव सी ख़त्म हो गया हो और हम डाउन साइड जाए, बट ऐसा मेरा व्यू है नहीं। तो यहाँ से मैं I am not expecting a big crash as of now.
ऐसा लग रहा है कि this is a corrective pattern और यहाँ से हम ये करेक्टिव पैटर्न ख़त्म होने के बाद एक नया और हाई बनाएंगे इसके ऊपर, और उसका भी हम टारगेट एक लॉजिकल वे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले तो हम ये एनालाइज करते हैं अब यहाँ पर कि ये जो करेक्शन है वो कहाँ ख़त्म हो वो देखते हैं। तो वेव 4 का नॉर्मल रिट्रेसमेंट जो होता है that is 0.382 होता है। ये Elliott wave के बहुत सारे Videos मैंने पोस्ट किए हैं और ये चीज़ मैंने बार बार रिपीट की है, तो now you can understand. तो 0.236 या 0.382 के आसपास we can expect this wave 4 to terminate. तो ये ABC structure वहाँ ख़त्म हो सकता है लॉजिकली, या तो जो प्रीवियस फोर्थ वेव है उसके आसपास जाके वो ख़त्म हो सकता है। तो प्रीवियस फोर्थ वेव कहाँ पर है, तो ये जो लेवल है 9940 के आसपास। तो एक 9940 का जो लेवल है that is important. अब एक अलग एंगल से हम देखते हैं, because अब जो ABC structure ये है तो ये करेक्टिव पैटर्न फ्लैट करेक्शन है ऐसा लग रहा है। It's a 335 structure, उस पर मैं डिटेल में डिस्कशन नहीं करूंगा। ये फ्लैट करेक्शन है, 335 स्ट्रक्चर है ऐसा लग रहा है। तो जब फ्लैट करेक्शन होता है तो उसमें वेव सी का एक्सटेंशन क्या आ सकता है, तो that we are going to analyse. तो अब यहाँ पर उसका एनालाइज करें हम लॉजिकली, तो ये कहाँ तक एक्सटेंड हो सकता है, तो हम देखें उसका एक्सटेंशन आ सकता है 1.618 से लेके 1.75 तक। तो यहाँ पर भी देखो आप 9935 या 9940 के आसपास का एक लेवल है। तो यहाँ पे एक फिबोनाची क्लस्टर बन रहा है। तो सबसे पहला इम्पोर्टेंट लेवल जो हमें ध्यान में रखना है वो है 9940। तो this level may act as a support. Secondly हमने देखा कि अगर ये सपोर्ट होल्ड नहीं होता है तो कौन सा लेवल हमें देखना चाहिए। तो ट्रेडिशनल टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से मैंने जैसे आपको बताया यहाँ पर ये 9889 का जो लेवल है वो। और थर्ड पॉसिबिलिटी जो हमने देखी कि ये वेव 4 कहाँ पर टर्मिनेट हो सकता है, तो 0.382 का रिट्रेसमेंट जो होता है 2 to 3 से जो हम रिट्रेसमेंट लेंगे उसका, तो यहाँ पर we can expect 9800 के आसपास। तो ब्रॉडली 9800 टू 9900 ये जो लेवल है 100 पॉइंट्स का, ठीक है। तो ये जो पूरा जोन है वो एक मल्टीपल सपोर्ट जोन है और I would not suggest के इसके आसपास आप शॉर्ट करो, रादर हम प्राइस एक्शंस को ऑब्जर्व करेंगे एंड then entry लेने का ट्राई करेंगे। कब एंट्री लेनी है वो मैं Telegram चैनल में पोस्ट करूंगा, तो आप चैनल ज्वाइन कर सकते हो। अब हम देखते हैं कि वेव 5 का जो एक्सटेंशन है वो कहाँ तक जाएगा। तो सबसे पहले हम एज्यूम करते हैं कि 9940 के आसपास ये वेव 4 ख़त्म हो जाता है, राइट। सो अब वेव फिफ्थ कहाँ तक जा सकता है, तो ऐसा एज्यूम करके हम एक हाइपोथेटिकल टारगेट डिराइव करें तो 9500 के आसपास एक टारगेट आ रहा है। Let me zoom in something, तो आपको चीज़ें क्लियर दिखेगी। यहाँ से हम एक्सटेंशन लेते हैं, 0 to 3 -4 करेंगे तो 9940 के आसपास we are assuming कि ये करेक्शन ख़त्म हो जाएगा। तो वेव फिफ्थ कहाँ तक एक्सटेंड हो सकता है, तो 10,005.382, because wave 3 is quite extended, तो वेव 5 में हम ज़्यादा कुछ रैली एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। तो 10,500 या 10,700 का एक लेवल है that we can expect कि वेव सी यहाँ पर टर्मिनेट हो। और दूसरी चीज़ मैंने जैसे बताई थी यहाँ पर कि ये वेव 4 का जो रिट्रेसमेंट है, अब वेव 4 फिफ्थ मटेरियलाइज होने के चांसेस कम हो गए हैं। उसका लॉजिक मैंने उस जो वीडियो है अगला उसमें पोस्ट किया हुआ है। तो 0.618 के आसपास ये सी वेव ख़त्म हो सकता है। तो मोटा मोटा what we can say कि 10,450 to 10,500 can be a target अगर वेव फिफ्थ मटेरियलाइज होता है तो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो उसको लाइक ज़रूर करना, लाइक माइंडेड पीपल के साथ शेयर करिए, ठीक है, और चैनल को Subscribe कीजिए। Thank you.